Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाला हूँ जो उत्तराखंड के ANM and GNM entrance exam 2024 से रिलेटेड है। तो काफ़ी सारे कैंडिडेट्स क्वेरी कर रहे हैं इस एग्जाम के बारे में कि लाइक प्रिपरेशन हम कैसे कर सकते हैं, Syllabus वगैरह क्या रहता है, एप्लीकेशन फॉर्म कब आते हैं। तो ऑलरेडी मैं पहले भी वीडियो डाल चुका हूँ, बट इस वीडियो में हम लोग थोड़ा इस चीज़ को भी देखेंगे कि आप लोग जो Syllabus अगर आप प्रिपेयर करना चाहते हो खुद से तो वो आप कैसे कर सकते हो। एंड बाकी जल्दी ही मैं प्लान कर रहा हूँ लाइक इसके लिए नया बैच स्टार्ट करने के लिए। एंड मे बी शायद वो यूट्यूब पर पॉसिबल ना हो पाए because YouTube पर अभी BSc nursing and BSc paramedical इन सब का बैच ऑलरेडी चल रहा है, तो मे बी शायद वो यूट्यूब पे ना पॉसिबल हो पाए। तो अगर हुआ बैच के बारे में कुछ भी इन्फॉर्मेशन होती है तो मैं आपको बता दूंगा। एंड वो बैच हो सकता है कि पेड बैच होगा, ठीक है, यानी कि मतलब वो पेड बैच होगा तो लाइक जो उसमें एनरोल करेगा वही मतलब ये है कि उसमें एलिजिबल कर सकते हैं, मतलब एलिजिबल होंगे पार्टिसिपेट करने के लिए। अगर आपको पढ़ना है तो फिर आप पढ़ सकते हो, ठीक है। तो उसके बारे में जो भी कोई इन्फॉर्मेशन होगी मैं यूट्यूब पर ही अपलोड करूंगा, तो चैनल पर नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ठीक है। तो काफ़ी अफोर्डेबल फीस रहेगी एंड वो जो कोर्स होगा लगभग आपका वन से लेके 1.5 मंथ्स का होगा, ठीक है, एक से डेढ़ महीने का कोर्स होगा पूरा, because इतना ज़्यादा Syllabus आप लोगों का है नहीं। तो नॉमिनल फीस में मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको जितने अच्छे से एएनएम और GNM दोनों ही एंट्रेंस एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करवा सकूं, ठीक है। तो जो भी कैंडिडेट्स अगर सपोज आप लोग इंटरेस्टेड हो तो कमेंट सेक्शन में मेरे को एक बार बता भी देना, सो that कि मेरे को एक रफ आइडिया मिल जाए कि भाई कितने लोग चाहते हैं कि बैच स्टार्ट किया जाए, क्लियर है, लेकिन वो पेड बैच होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपको मैं ये बता दूं कि सबसे पहले इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो लगभग कब तक आएंगे। तो अभी 2023 की अगर हम बात करें पिछले साल की, तो यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो आपकी मई में आए थे। तो इस बार भी हम यही एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मई में जो आपके एप्लीकेशन फॉर्म आएंगे और जून में जो आपका एग्जाम होगा, क्योंकि हर साल जो एग्जाम होता है वो आपका जून में ही होता है और लगभग लगभग मई में ही आपके एप्लीकेशन फॉर्म आते हैं uttarakhand ANM and GNM के, ठीक है। बाकी इसके प्रीवियस ईयर पेपर वगैरह भी मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। बाकी आप चाहो तो ग्रुप में भी सर्च कर सकते हो, आपको ग्रुप में मिल जाएगा sarkaari hut का जो ऑफिशियल ग्रुप है, ठीक है, तो वो आप ज्वाइन कर लेना, वहां पर भी आपको जो प्रीवियस ईयर के पेपर फाइल्स वाले सेक्शन में मिल जाएंगे। तो मई में आपका एप्लीकेशन फॉर्म आता है, जून में आपका एग्जाम होगा। जैसे, अ, 2023 की बात करें तो 10 जून को जो एग्जाम हुआ था एएनएम, अ, एएनएम का हुआ था आपका, अ, दोपहर ढाई से साढ़े चार के बीच में, और GNM का एग्जाम हुआ था सुबह 10 से 12 बजे के बीच में, ठीक है। अब यहां पर मैं आपको एक चीज बताता हूं कि एएनएम और GNM का आप एंट्रेंस एग्जाम दोनों भी दे सकते हो, यानी कि अगर आप चाहते हो कि मेरे को एएनएम का भी एग्जाम देना है और GNM के भी दे-, अ, GNM का भी देना है, तो आप दोनों का फॉर्म अलग-अलग फिल कर सकते हो और दोनों का आप एग्जाम दे सकते हो। जैसे कि मान लो आपका GNM में सिलेक्शन नहीं हुआ, तो अगर मान लो आप चाहते हो कि मेरे को एएनएम करना है तो आप एएनएम का एंट्रेंस एग्जाम क्लियर करके एएनएम कोर्स भी कर सकते हो। तो एक ही दिन में दोनों एग्जाम होते हैं और Syllabus भी लगभग सेम है, बस हल्का सा डिफरेंस है, वो भी अभी मैं आपको बताऊंगा। और Syllabus same है और बाकी होता क्या है कि सेम डे होता है, लेकिन टाइमिंग इनके अलग अलग होती है। जैसे आप देख रहे हो जीएनएम का एग्जाम सुबह के टाइम में रहता है और जो एएनएम का एग्जाम होता है वो दोपहर के टाइम पे होता है, ठीक है। और सेंटर आपका आसपास ही रहता है, मतलब शायद एक ही सेंटर होता है, जो भी दो के लिए अप्लाई करते हैं उनको शायद एक ही सेंटर मिलता है। तो इस तरीके से आप एक दिन में दोनों एग्जाम्स को दे सकते हो, ठीक है। और बाकी जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो बीएससी नर्सिंग के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं 2024 के लिए, तो मेरी उन सभी से रिक्वेस्ट है कि आप जीएनएम का भी फॉर्म जरूर फिल करना। वो इसलिए क्योंकि देखो बीएससी नर्सिंग में भी सिलेक्शन लेना इतना ईजी नहीं होता। तो ये है कि अपने लिए जितनी ज्यादा अपॉर्चुनिटीज क्रिएट कर सकते हो उतना अच्छा है, क्योंकि बीएससी नर्सिंग में मान लो अगर सिलेक्शन नहीं हुआ तो जीएनएम कोर्स करना भी बहुत सही है। वो इसलिए क्योंकि अगर मान लो अगर आप बीएससी नर्सिंग करते हो तो अल्टीमेट आपका जो एम रहता है वो क्या रहता है कि आपको नर्सिंग ऑफिसर बनना है, ठीक है। तो जीएनएम वाले जो कैंडिडेट होते हैं जब वो तीन साल का जीएनएम कोर्स कर लेते हैं तो उसके बाद अगर वो दो साल कहीं पर जॉब कर लेते हैं, जॉब का एक्सपीरियंस ले लेते हैं, तो पांच साल के बाद जो है मतलब तीन आपके तीन साल जीएनएम के प्लस दो साल के जॉब के एक्सपीरियंस के बाद आप लोग भी नॉर्सेट एग्जाम के लिए या बाकी जितने भी नर्सिंग ऑफिसर के एंट्रेंस एग्जाम होते हैं उनके लिए आप एलिजिबल हो जाते हो। तो मान लो अगर आपका इस साल BSc nursing entrance exam clear नहीं हो पाता और जीएनएम का क्लियर हो जाता है तो जीएनएम भी आप जरूर कर सकते हो, ठीक है। तो इस चीज को थोड़ा अच्छे से समझो, इसको एक आप बैकअप ऑप्शन भी रख सकते हो जो बीएससी नर्सिंग के कैंडिडेट्स हैं। और बाकी जो जीएनएम ही करना चाहते हैं मैं उनसे भी ये बोलूंगा कि आप भी कोशिश करो कि आप लोग भी जो बीएससी नर्सिंग के लिए, अ, मतलब अप्लाई करो। बीएससी नर्सिंग में भी आप कोशिश करो कि आपको वो कोर्स मिल जाए, और आपका मन नहीं है तो जीएनएम भी अच्छा कोर्स है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन एएनएम कोर्स लाइक ऐसा है कि एएनएम के लिए ये है कि एएनएम की जब वैकेंसीज आती है गवर्नमेंट में तो आपको वेट काफी करना पड़ता है, आती जरूर है, हो भी जाता है मैक्सिमम लोगों का सिलेक्शन, लेकिन वेट करना पड़ता है। तो लाइक अगर आपके ऊपर कोई ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है जॉब वगैरह करने की तो, तो आप एएनएम में जाना। और आपको अगर ऐसा लगता है कि मेरे को इंस्टेंट जॉब मिल जाए, तुरंत जॉब मिल जाए कोर्स पूरा करने के बाद, तो मैं नहीं मानता कि एएनएम जो है एक अच्छी चॉइस है। उसके लिए फिर या तो आप जीएनएम करो या फिर आप बीएससी नर्सिंग करो, ठीक है। बीएससी पैरामेडिकल भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्लियर है? तो अब आगे बढ़ते हैं एंड यहाँ पे अब हम देखेंगे तो फॉर्म वगैरह का देख लिया एंड पंद्रह सौ रुपये इसकी फीस होती है एप्लीकेशन फॉर्म की। और इसके बाद सीधे अब चलते हैं syllabus के ऊपर, ठीक है। तो syllabus देख लेते हैं एंड syllabus कैसे प्रिपेयर करना होगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो ये है आपका syllabus और एग्जाम पैटर्न। तो सबसे पहली चीज तो ये है कि यहाँ पर कोई भी नेगेटिव मार्किंग इस एंट्रेंस एग्जाम में नहीं होती, यानी कि उत्तराखंड में जो HNBU मेडिकल यूनिवर्सिटी है वो जितने भी एग्जाम करवाती है उसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, चाहे वो एएनएम हो, जीएनएम हो, बीएससी नर्सिंग हो, बीएससी पैरामेडिकल हो, ठीक है। तो पहली चीज तो ये है कि नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, तो आप जितने ज्यादा क्वेश्चंस अटेम्प्ट करो उतना ज्यादा अच्छा है, क्योंकि नेगेटिव होने का कोई भी डर यहां पर नहीं है। अब जीएनएम के syllabus की यहां पर पहले बात करते हैं, तो ऊपर जो syllabus लिखा है वो आपका जीएनएम का है और दूसरा नीचे जो syllabus लिखा है वो आपका एएनएम का है, ठीक है।
तो GNM का syllabus आप देखोगे तो सबसे पहले इसमें सामान्य भाषा हिंदी आता है जो कि 20 मार्क्स का होता है। फिर उसके बाद है प्रारंभिक गणित, ये भी आपका 20 मार्क्स का होता है। फिर सामान्य विज्ञान है, ये आपका 20 मार्क्स का होता है। और उसके साथ साथ सामान्य अध्ययन या सामान्य ज्ञान, ये आपका 40 नंबर का होता है। तो 20 क्वेश्चंस आपके हिंदी के होंगे जो कि 20 मार्क्स के होंगे, हिंदी से पूरा पूछा जाता है, जैसे वर्णमाला वगैरह हो गया, ठीक है, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, ये सारे टॉपिक्स होते हैं हिंदी में। और उसके बाद प्रारंभिक गणित हो गया, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स होता है, मतलब आपसे प्रॉफिट लॉस के question, simple interest, compound interest, ये सारी चीजें पूछी जाती हैं, ठीक है। और सामान्य विज्ञान, सामान्य विज्ञान मतलब जनरल साइंस, तो जनरल साइंस जो है वो आप अगर कोशिश करो तो क्लास नाइन्थ और टेंथ की साइंस आप जो है जरूर पढ़ लेना, ठीक है। और उसके बाद जो है सामान्य विज्ञान हो गया, फिर आपका सामान्य अध्ययन है, सामान्य ज्ञान है, यानी कि जनरल साइंस या जनरल नॉलेज जो है या जनरल साइंस, ठीक है। तो ये आपका जनरल नॉलेज वाला पार्ट हो गया जो कि 40 क्वेश्चंस आते हैं, एंड ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि 40 क्वेश्चंस हैं। तो ये जो 40 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ये आपसे जो जीके के क्वेश्चन होते हैं इसमें आपसे उत्तराखंड के क्वेश्चंस भी होते हैं, उत्तराखंड से रिलेटेड क्वेश्चंस काफी सारे होते हैं, और बाकी क्वेश्चंस कुछ नेशनल लेवल के, कुछ हिस्ट्री वगैरह के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। तो वो सब भी लाइक अगर बैच में स्टार्ट करता हूँ तो वो सब चीजें मैं आपको प्रिपेयर करवाऊंगा, ठीक है। और उसके बाद एएनएम में अगर आप देखोगे तो सब्जेक्ट लगभग लगभग वही सेम है, बस एएनएम के पेपर में क्या होता है यहाँ पर इंग्लिश और ऐड हो जाता है। तो हिंदी के यहाँ पर 10 क्वेश्चन है, इंग्लिश के यहाँ पर 10 क्वेश्चन हैं, और मैथ्स के यहाँ पर 30 क्वेश्चन हो जाते हैं, वहां पर ऊपर 20 क्वेश्चन थे मैथ्स के, और बाकी जो जीके वगैरह उसके भी आपके जो जनरल नॉलेज वाला पार्ट है उसके भी 30 क्वेश्चन हो जाते हैं। तो इस तरीके से एएनएम का पेपर पैटर्न आपका कुछ इस तरीके का हो गया। तो आपको जो प्रिपेयर करना है वो क्या करना है, हिंदी करना है, मैथ्स करना है, जीएस करना है और जीके करना है GNM वालों को, और बाकी एएनएम वालों को ये चार तो करने ही करने हैं, साथ में इंग्लिश थोड़ा बहुत और प्रिपेयर करना है, तो वो भी मैं आपको करवा दूंगा, उसके लिए आप बिल्कुल भी परेशान मत हो। तो ये आपका रहता है, पेपर पैटर्न हो गया, syllabus हो गया। तो अब आपको मान लो खुद से अगर प्रिपरेशन करनी है तो आप किस तरीके से कर सकते हो वो थोड़ा सा समझ लो। तो पहले GNM वालों की बात करते हैं, ठीक है। तो GNM वाले देखो एक चीज अच्छे से समझ लो, या एएनएम वाले भी समझ लो इस बात को कि भाई जीके वाला जो पार्ट है ना, जीके का पार्ट आपका बिल्कुल भी फिक्स नहीं होता कि जीके के क्वेश्चंस कहां से पूछे जाएंगे, क्योंकि जीके वाला पार्ट आप कितना भी पढ़ लो वो आपके लिए हमेशा कम ही रहेगा। कोई ऐसा नहीं होगा कि भाई जो सारे के सारे क्वेश्चंस कर रहा है वो मतलब एक चमत्कार जैसा ही होता है कि भाई सारे के सारे क्वेश्चन आपने करे और वो सारे के सारे सही चले गए जीके में। तो जीके वाले पार्ट पे मैं आपको यही बोलूंगा कि जीके से ज्यादा मतलब फोकस जो आपको करना चाहिए वो आपको एक तो मैथ्स में करना चाहिए, क्योंकि एलिमेंट्री मैथ्स होती है, सिंपल सिंपल से क्वेश्चन आते हैं, प्रॉफिट लॉस के हो गए, सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट हो गया, ठीक है, परसेंटेज के क्वेश्चन हो गए और सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन हो गए। तो इजी इजी से क्वेश्चन आते हैं, एक बार आप कॉन्सेप्ट सीख लोगे, दस दस बीस बीस क्वेश्चन हर टॉपिक के सॉल्व कर लोगे, आपको आराम से ये क्वेश्चन हो जाएंगे। तो 20 क्वेश्चन में से अगर मान लो आप यहाँ पर मैथ्स में चौदह क्वेश्चंस भी सही कर लेते हो या पंद्रह क्वेश्चंस भी सही कर लेते हो, वो आपके पूरे पूरे नंबर आ जाएँगे। ठीक है? तो मैथ्स करना काफ़ी आसान है, क्योंकि कुछ टॉपिक आप पढ़ लोगे, उससे सारे आपके क्वेश्चंस बन जाएँगे। तो बीस में से मैं मानता हूँ कि भाई पंद्रह तो कर ही लोगे जब आप मैथ्स के सारे टॉपिक पढ़ लोगे। ठीक है? और वो भी कोई बहुत ज़्यादा टफ टॉपिक होते नहीं इजी इजी से टॉपिक होते हैं, उनमें से भी इजी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। उसके बाद सामान्य हिंदी है तो हिंदी का भी Syllabus आपका लिमिटेड है। मतलब जो टॉपिक्स होते हैं हिंदी के, जो जनरल हिंदी आपसे पूछी जाती है किसी भी एग्ज़ाम में, जैसे वर्णमाला हो गया, ठीक है, संधि विच्छेद हो गया, और आपका क्रिया हो गया, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, ये सारे हो गए, ठीक है, और उसके बाद समास हो गया, अलंकार हो गया, और पठित गद्यांश भी आ सकता है, ठीक है, इसमें। अब मेरे को नहीं पता, मैं आपको बताऊँगा कि क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, वो मैं आपको बताऊँगा, लेकिन ये तो सारे इंपॉर्टेंट होते ही हैं। तो अलंकार हो गया, समास हो गया, संधि विच्छेद हो गया, पर्यायवाची शब्द हो गए, विलोम शब्द हो गए, तो इस टाइप के टॉपिक्स होते हैं। तो ये आप कर लोगे तो मैं मानता हूँ कि भाई बीस में से जो है आपके यहाँ पर भी ट्वेल्व टू फिफ्टीन मार्क्स आ जाएँगे, अगर आप इतना सारा पढ़ लेते हो हिंदी में भी, जो कि आपका फिक्स Syllabus है। और सामान्य विज्ञान के लिए, जनरल साइंस के लिए आपको नाइन्थ और टेंथ की साइंस पढ़नी है। छोटे छोटे से चैप्टर्स हैं, इतनी बड़ी कोई बात नहीं है, ठीक है। जब मैं पढ़ाऊँगा तो मैं तो बहुत अच्छे से पढ़ाऊँगा आपको साइंस। तो साइंस आप पढ़ लोगे तो साइंस में क्या है कि नाइन्थ और टेंथ की पढ़ लो, बस मोर देन इनफ हो जाएगी वो। तो उसमें भी अगर आपने नाइन्थ और टेंथ की साइंस एनसीईआरटी की किताब अच्छे से पढ़ ली तो आपके 20 में से कम से कम मैं मानता हूँ 16 से 17 क्वेश्चंस आराम से सही हो जाएँगे। तो अगर आप इन तीन सब्जेक्ट में भी अच्छा कर लेते हो तो यहाँ पर मैं मानूँगा कि 60 मार्क्स में से आप 40 प्लस आराम से ले लोगे। तो 60 में से अगर 40 मार्क्स इसके भी हो गए और 40 क्वेश्चन अगर जीके के आ रहे हैं और 40 में से जो है मतलब आपने अगर ठीक ठाक भी तरीके से जीके प्रिपेयर कर लिया तो 40 में से आप कम से कम 15 से 20 क्वेश्चन वो वाले भी कर लोगे, यानी कि आपके 60 प्लस मार्क्स यहाँ पर 100 में से बन जाएँगे और 60 प्लस अगर बन गए तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज की सीट आराम से यहाँ पर मिल जाएगी। तो इस तरीके की कुछ अपनी स्ट्रैटेजी रखो, जीके पे ज्यादा आपको फोकस नहीं करना, बाकी तीन सब्जेक्ट आपको पहले करना है। और यही सेम चीज जो है एएनएम वालों के लिए लागू होती है। हिंदी का पोर्शन आप लोग कर लो, इंग्लिश का कर लो, इंग्लिश में जो बेसिक बेसिक चीजें होती हैं, ठीक है, जैसे टेंसेज हो गए, फिलिंग द ब्लैंक्स हो गए, ठीक है, डिटर्मिनर्स हो गए, आर्टिकल्स हो गए, और बाकी जो भी आपके पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं उनको पढ़ लिया आपने, प्रीपोजिशन वगैरह हो गए, ठीक है, वर्ब एडवर्ब ये सारी चीजें पढ़ ली, और उसके बाद एक्टिव पैसिव वॉइस पढ़ लिया और डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच पढ़ लिया, ये सब चीजें पढ़ लोगे तो आपका इंग्लिश और हिंदी आराम से हो जाएगा। फिर उसके बाद है प्रारंभिक गणित, तो सबसे अच्छी बात है कि भाई तीस नंबर की मैथ्स आपकी यहाँ पर आ रही है, ठीक, नहीं बीस नंबर की मैथ्स आ रही है ना, तो बीस नंबर की मैथ्स आ रही है तो वो भी आप वैसी करके पढ़ सकते हो। बीस नंबर की मैथ्स अगर पढ़ लोगे, सारे टॉपिक्स अगर कर लेते हो तो बीस में से पंद्रह क्वेश्चन आप आराम से कर लोगे।
ठीक है, और उसके बाद फिर आता है आपका सामान्य विज्ञान। तो यहाँ पर भी आपकी जनरल साइंस आ रही है, जनरल साइंस यहाँ पे थर्टी मार्क्स की है, ठीक है, वहाँ पर तो आपकी ट्वेंटी मार्क्स ही थी, तो थर्टी में से आप आराम से ट्वेंटी क्वेश्चन कर लोगे अगर नाइन्थ और टेंथ की आप साइंस की एनसीईआरटी पढ़ लेते हो अच्छे से, तो ट्वेंटी तो आप मिनिमम करके ही आओगे, बहुत आसान क्वेश्चन आते हैं। और उसके बाद सामान्य अध्ययन या सामान्य ज्ञान है, इसमें आप करंट अफेयर्स वगैरह पढ़ सकते हो, थोड़ा हिस्ट्री वगैरह को लेकर आप पढ़ सकते हो, बाकी उत्तराखंड के बारे में पढ़ सकते हो, ठीक है, उत्तराखंड की जो जीके है तो वो कर लोगे तो कम से कम यहाँ पर भी आप पंद्रह क्वेश्चन सही कर लोगे। तो मान लो कि हिंदी और इंग्लिश में मिला के बीस में से आपके अगर सपोज कम से कम बनते भी हैं दस नंबर अगर मान लो बन गए और मैथ्स में आपके पंद्रह बन गए तो कितने हो गए पच्चीस, और उसके बाद सामान्य विज्ञान में भी अगर आप बीस बना लेते हो कितने हो गए फोर्टी फाइव हो गए, और जीके में अगर मान लो आप यहाँ पर पंद्रह नंबर ले आते हो तीस में से आधे तो आपके पंद्रह नंबर ये हो गए, यानी कि सिक्सटी मार्क्स ये भी हो गए, तो सिक्सटी मार्क्स से ऊपर ले आओ बस आपका यहाँ पर गवर्नमेंट सीट पक्की है, बस कुछ ऐसा समझो, क्योंकि सिक्सटी तो हम मिनिमम मान रहे हैं कि इतनी मेहनत करने के बाद कितना भी अगर हार्ड पेपर आता है तो भाई आप इतना इतना तो मार्क्स ले ही आओगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको अपनी स्ट्रैटेजी रखनी है। तो थोड़ा थोड़ा आपको समझ आएगा कि लाइक प्रिपेयर कैसे करना है। बाकी प्रीवियस ईयर के पेपर आपको मैं डिस्कस करवाऊंगा, थोड़ा भी वेट करो, आपका एग्जाम अभी दूर है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन हाँ, अभी से अपनी तैयारी को जल्दी से स्टार्ट कर दो अगर सेल्फ स्टडी कर रहे हो। बाकी अगर बैच आता है तो बैच के बारे में मैं इन्फॉर्मेशन जल्दी अपलोड कर दूंगा, और अगर आप इंटरेस्टेड हो बैच में एनरोल करने के लिए तो कमेंट सेक्शन में मेरे को कमेंट करके एक बार जरूर बता देना कि yes I am interested, so that मेरे को पता लग जाए, क्योंकि मैं बैच तभी स्टार्ट करूंगा जब कम से कम हमारे पास, अ, जो है फिफ्टीन ट्वेंटी स्टूडेंट्स होंगे, ठीक है। क्योंकि मेहनत करने में मजा तभी आता है जब थोड़े से ठीक ठाक अमाउंट में लोग हों। जब थोड़े लोग होंगे तभी मेहनत करने में भी मजा आएगा, आपको पढ़ने में भी मजा आएगा एंड फिर सिलेक्शन लेने में भी मजा आएगा, ठीक है। तो अब इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं एंड बाकी कोई भी और अपडेट जब फ्यूचर में आएगा इसके बारे में मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के मतलब प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चन भी हम लोग साथ में सॉल्व करेंगे, तो उसके लिए भी थोड़ा रुको, जैसे ही मेरे को फ्री टाइम मिलेगा मैं एएनएम और जीएनएम का पेपर जो है विद सॉल्यूशन अपलोड करूंगा, ठीक है। तो बाकी वीडियो अगर हेल्पफुल लगे हो तो प्लीज को जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन को प्रेस कर लो। Okay, so thank you and have a nice day.